नमस्कार दोस्तों, target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है। आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि दैनिक सायंकाल समाचार के इस वीडियो में विद्यार्थी जीवन से संबंधित कौन-कौन सी सूचना है। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले एक प्लेटफॉर्म के बारे में जानकारी दे दूं आप लोगों को जो विद्यार्थियों को जॉब प्रोवाइड कराता है। यहाँ पर विद्यार्थी किसी भी बैकग्राउंड से हो, केवल एक सिंपल सा टेस्ट देकर के मनचाही जॉब प्राप्त कर सकते हैं। और ये प्लेटफॉर्म है अनअकैडमी का रीलेवल, जिसके बारे में मैंने पहले भी आप लोगों को जानकारी दी है। यहाँ पर अगर आप पहले से भी जॉब कर रहे हैं तो भी आप लोग यहाँ पर टेस्ट दे सकते हैं और अगर आप टेस्ट में अधिक नंबर प्राप्त करना चाहते हैं तो यहाँ पर कुछ कोर्स भी उपलब्ध हैं। टेस्ट की यहाँ पर बहुत सारी कैटेगरीज हैं, जैसे सेल्स है, मैनेजमेंट है, कोडिंग है और भी बहुत सारे टेस्ट कैटेगरीज हैं। जो चीज़ आपको आती है आप सीधे से फ्री टेस्ट दे सकते हैं और यहाँ पर आपको केवल 50% से अधिक अंक हासिल करना होता है। ऐसे बहुत सारे छात्रों की सक्सेस स्टोरी मैं आपको बता चुका हूँ, जैसे एक छात्र शुभम आहूजा, जो आप यहाँ पर तस्वीर देख सकते हैं शुभम आहूजा की। शुभम आहूजा ने बीकॉम किया था, कोई बहुत ज़्यादा पढ़ाई लिखाई अच्छे कॉलेज से नहीं करी थी और फिर इनका इंटरेस्ट हुआ कि मुझे जॉब करनी है, वो भी डिजिटल मार्केटिंग में। अब इनकी जॉब कहीं पर लग नहीं पा रही थी, किसी ने इनको जानकारी दे दिया रिलेवल के बारे में। चूंकि इनको नॉलेज तो थी मगर इनके पास सर्टिफिकेट नहीं था डिजिटल मार्केटिंग का, लेकिन इन्होंने नॉलेज की वजह से इनके नंबर आ गए एक हज़ार में पाँच सौ चौंसठ और यहाँ पर दे, देख सकते हैं इनकी यहाँ पर जॉब लग गई, वो भी डिजिटल डिजिटल मार्केटर के रूप में। तो रीलेवल की जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप लोग भी यहाँ पर फ्री टेस्ट दे सकते हैं। और अगर आप लोग को कोई टेस्ट में अधिक नंबर लाने के लिए कोर्स भी उपलब्ध है, आप लोग कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। टेस्ट और कोर्स दोनों की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे दी है। रीलेवल बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, इसके बारे में मैं आपको बता दूं कि 800 से ज़्यादा कंपनियों के साथ में टाई अप है रीलेवल का। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं पेप्सिको, स्विगी, जियोमी और अमेजन, बहुत सारी कंपनियों के साथ में टाई अप है, जहाँ पर आपकी जॉब लगेगी, आपको विदेश जाने का मौका भी मिल सकता है। हाँ, कोर्स के बारे में एक जानकारी और दे दूं आप लोगों को कि अगर जैसे आपने इनका कोई कोर्स ज्वाइन किया है टेस्ट में अधिक नंबर लाने के लिए, अगर आपको कोर्स में सेटिस्फैक्स सेटिस्फाइड नहीं है तो आपको बिना कहे चौदह दिन के अंदर अंदर पूरा जो पैसा है वो आपको वापस कर दिया जाता है और इसके लिए आपसे कोई भी क्वेश्चन नहीं किया जाएगा। और कोर्स की आवश्यकता तब होती है जब विद्यार्थियों को इस इसमें कोई नॉलेज नहीं होता है। अगर आपको नॉलेज है तो आप बिना कोर्स के डायरेक्ट टेस्ट भी दे सकते हैं, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी। और हाँ, एक व्यक्ति चाहे तो अनलिमिटेड टेस्ट भी दे सकता है, ऐसा कोई बाउंडेशन नहीं कि आपको एक ही टेस्ट मिले। चलिए शुरू करते हैं अब आज की सूचना को। और सबसे पहले बात होगी TGT PGT. सुबह की वीडियो मैंने आप लोगों से बताया था कि आज विद्यार्थी लखनऊ रवाना होंगे और विद्यार्थी कोशिश करेंगे कि जो शिक्षा मंत्री हैं उनसे आज वार्ता हो जाए।
और जो डिप्टी सीएम है उनसे आज वार्ता हो जाए, मुख्यमंत्री से भी मुलाकात हो जाए। तो विद्यार्थी आज शिक्षा मंत्री के यहाँ भी गए थे और डिप्टी सीएम के यहाँ भी गए थे। ये आप लोग तस्वीरें देख सकते हैं, शीतला प्रसाद ओझा और अन्य छात्र। तो पहले तो विद्यार्थियों की जो मांगे हैं मैं वो आपको दिखा, ये विद्यार्थियों की मांगे थी और यही ज्ञापन शिक्षा मंत्री महोदया को भी दिया गया और उप मुख्य जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं उनके कार्यालय में ये ज्ञापन दिया गया और जो उप मुख्यमंत्री हैं उनके कार्यालय में भी ज्ञापन दिया गया। कॉमन है ये, लेकिन पढ़ लीजिए ये मुद्दा क्या क्या है। मुद्दा है कि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड का गठन जल्द से जल्द किया जाए ताकि प्रतियोगी छात्रों की असमंजस की स्थिति दूर हो सके। विज्ञापन वर्ष 2022 में के विज्ञापन में सीट जो 24,000 सीज कर दिया गया था, पहले वाले विज्ञापन में जो पद आए थे, और अवैतनिक शिक्षकों को भी 2022 के विज्ञापन में जोड़ने की कृपा करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बेरोजगारों की बेरोजगारी दूर हो सके। परीक्षा जिले स्तर पर न करा करके मंडल स्तर पर कराया जाए और उन्हीं कॉलेजों को केंद्र बनाए दागी ना हो। ये जो बिंदु हैं ये रखे गए थे चयन बोर्ड के गठन के लिए और ये 26 तारीख आज की यहाँ पर डेट पड़ी हुई है। शीतला प्रसाद ओझा, तो मैं आपको बताऊं जो वार्ता हुई है उसके बारे में भी प्रेस विज्ञप्ति जारी हुई है। और आज शिक्षा मंत्री महोदया से वार्ता भी हो गई है, मुलाकात भी हो गई है। मुख्यमंत्री तो नहीं मिल पाए उत्तर प्रदेश के, और भाई दूज की वजह से आज जो है सचिवालय भी बंद था, तो सचिवालय के जो अधिकारी हैं, निदेशक वगैरह, उनसे भी मुलाकात नहीं हो सकी। आज जो घटनाक्रम हुआ है उसके बारे में प्रतियोगी मंडल की तरफ से, विद्यार्थियों की तरफ से एक प्रेस विज्ञप्ति जारी की गई है। सारा सब कुछ इसमें लिखा हुआ है, जिसे देख सकते हैं आप लोग। यहाँ पर लिखा, माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के गठन एवं एल टी जी आई सी समकक्ष अर्थ विवाद को लेकर के आज प्रतियोगी प्रतिनिधिमंडल द्वारा माननीय मुख्यमंत्री जी के निजी सचिव श्री विमल कुमार त्रिपाठी जी, तो मुख्यमंत्री जो उत्तर प्रदेश के थे वो नहीं थे, उनके जो निजी सचिव थे उनसे वार्ता हुई है। विमल कुमार त्रिपाठी जी से मुलाकात हुई और ज्ञापन दे दिया। उन्होंने आश्वासन दिया कि बहुत जल्द इन पर त्वरित निर्णय लिया जाएगा। और उसके बाद माध्यमिक शिक्षा मंत्री महोदया श्रीमती गुलाब देवी जी से मुलाकात हुई और उनको पूरी बात से हम लोगों ने अवगत कराया। उन्होंने बताया कि एल टी जी आई सी अर्हता विवाद को लेकर के 20 नवंबर को लोक सेवा आयोग को पत्र प्रेषित कर दिया जाएगा। 20 नवंबर तक की डेट दी है कि 20 नवंबर के बाद में अगर विज्ञापन जारी नहीं होता है या लोक सेवा आयोग ऐसा कहता है कि शासन की वजह से विज्ञापन जारी नहीं हो, हो रहा है, तो आप मेरा नंबर ले लीजिए, मेरी मुझसे बात करवाइएगा किसी भी अधिकारी से। तो उन्होंने डायरेक्ट ऐसा कहा था कि 20 नवंबर तक जो एलटी का जो समस्या है उसका हल हो जाएगा। और ये बात अभी मेरी फ़ोन से हुई है इन छात्रों से, तो उन्होंने मुझे बताया है। और यहाँ पर लिखा कि नवंबर को लोक सेवा आयोग को पत्र प्रेषित किया जाएगा और शासन के द्वारा माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के गठन के संबंध में चर्चा परिचर्चा बहुत तेजी से चल रही है। बहुत जल्द ही माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड का गठन भी हो जाएगा। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं नीचे मुख्यमंत्री हो गए और जो माध्यमिक शिक्षा मंत्री महोदया हैं उनसे भी वार्ता हो गई।
और अब यहाँ पर बचे उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक जी से तो मुलाकात तो नहीं हो पाई, लेकिन यहाँ पर भी विद्यार्थियों ने ज्ञापन दे दिया है और प्रतियोगी प्रतिनिधिमंडल का दावा है कि बहुत जल्द ही चयन बोर्ड का गठन और एल टी जी आई सी अर्हता समकक्ष विवाद भी सॉल्व हो जाएगा। प्रतियोगी प्रतिनिधिमंडल की तरफ से मिलने वालों में शीतल प्रसाद ओझा, हरीश पाल, दीपक कुमार सिंह, विभा पांडे आदि उपस्थित रहे। 20 नवंबर के बाद लोक सेवा आयोग पर संपर्क किया जाएगा। उसके बाद लोक सेवा आयोग को एल टी जी आई सी का विज्ञापन जारी करने में कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। लिखा है कि यदि अब जुमलेबाजी से झूठ बोलेंगे अगर अधिकारी तो उनकी जो शिकायत है वो शिक्षा मंत्री महोदया से की जाएगी। उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि 20 नवंबर के बाद आप लोग मुझसे संपर्क करिए। अब हम लोग बात करेंगे खुशखबरी सैंतीस हजार पदों पर भर्ती। ssc cgl 2022 की बात हो रही है, जिसका हाल ही में विज्ञापन जारी हुआ था और जानकारी ये मिली है, जब विज्ञापन जारी हुआ था तब तो ये कहा गया था कि अब तक की सबसे बड़ी भर्ती होगी और 20,000 जो पद हैं वो संभावित हैं, 20,000 पदों पर भर्ती होगी। ताज़ा जानकारी ये मिली है कि इसमें पदों की संख्या और बढ़ गई है और अब ये भर्ती सैंतीस हजार से ज़्यादा पदों पर होगी। ये पूरी लिस्ट है कि किस किस विभाग में कितने कितने पद हैं और किन किन पदों की जो संख्या वो कितनी है, ये पूरी पूरी लिस्ट है, ये आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। और मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर नीचे, ये देखिए यहाँ पर पदों की संख्या लिखी हुई है और यहाँ पर पदों की टोटल सभी विभागों के अगर पद जोड़ दिए जाएं तो ये पद हो रहे हैं सैंतीस हजार आठ सौ छत्तीस पदों पर हो सकती है। और चूंकि प्रधानमंत्री ने कहा था कि दिसंबर 2023 तक 10 लाख भर्तियां पूरी करनी है और ये जो भर्तियां हैं वो ssc, रेलवे और यूपीएससी से होंगी। इसी क्रम में अब जो पदों की संख्या है वो बढ़ रही है, यानी कि बहुत बड़ा, बहुत दिनों बाद ऐसा मौका आता है और ये एक बहुत बड़ा मौका है विद्यार्थियों के लिए। वहीं पर ssc के एग्जाम के बारे में भी जानकारी मिली है आरटीआई के द्वारा। आरटीआई के द्वारा विद्यार्थियों ने पूछा था, ये कोई है अभिनव वाजपेयी, इन्होंने जानकारी मांगी थी कि जो सीजीएल का विज्ञापन सितंबर के महीने में जारी हुआ था, अक्टूबर में लास्ट डेट थी इसी महीने तेरह अक्टूबर शायद, और तो इसकी परीक्षा कब होगी, तो यहाँ पर जानकारी दी गई है। ये देख सकते हैं आप लोग कि एक से लेकर के तेरह दिसंबर को टीयर वन की परीक्षा होनी है। तो बहुत जल्दी इन विद्यार्थियों की परीक्षा भी हो, तो यहाँ पर इन विद्यार्थियों की परीक्षा जो है बहुत जल्दी हो रही है टीयर वन की। और मुझे लगता है कि ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों को दो महीने का समय मिलेगा, डेढ़ से दो महीने का, क्योंकि लास्ट डेट ख़त्म हो गई है और यहाँ पर ये दिसंबर में परीक्षा हो रही है एक से लेकर के तेरह दिसंबर तक। तो या ये मान के चलिए कि अब केवल एक ही महीना है इन विद्यार्थियों के लिए। और अंत में एक सूचना और है, रेलवे छात्रों ने ये मेरे पास भेजा है मेगा ट्विटर कैंपेन। इन विद्यार्थियों का ये कहना है कि रेलवे ग्रुप डी से पहले एनटीपीसी का परिणाम जारी कर दिया जाए, नहीं तो रेलवे ग्रुप डी की जो सीटें हैं वो बर्बाद चली जाएंगी। नीचे देखो यहाँ पर लिखा कि हम बेरोजगारों को खून चूसना बंद करो, ये सब बातें यहाँ पर नीचे लिखी हुई हैं। और बात यही है कि सभी लेवल का ज्वाइनिंग इसी वर्ष दो हज़ार बाईस में कर दो। रेलवे एनटीपीसी की बात हो और बहुत सारे पोस्टर बना बना करके विद्यार्थी ये भेज रहे हैं और ये हैशटैग है कि RRB NTPC faster joining for all level, इतना बड़ा हैशटैग है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नहीं तो मेरा टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर लें, वहाँ पर मैं भेज दूंगा इसको। और ये है कि इनकी जो मांगे हैं वो देख लीजिए, 28 तारीख को करना है, ये 10 बजे, याद रखिएगा 28 तारीख को 10 बजे करना है। एनटीपीसी सभी लेवल का रिजल्ट ग्रुप डी की फाइनल रिजल्ट से पहले जारी हो जाए। अगर ग्रुप डी के पहले एनटीपीसी के सभी लेवल का रिजल्ट जारी नहीं होता है तो ये ग्रुप डी वाले छात्रों के साथ अन्याय होगा, क्योंकि पहले वो ग्रुप डी ज्वाइन करेगा फिर उसे छोड़ करके लेवल 2 और 3 में आएगा। इसका सीधा असर जिन छात्रों का कुछ मार्क्स की वजह से ग्रुप डी छूट गया उस पर पड़ेगा। इसलिए महोदय एनटीपीसी के सभी लेवल के रिजल्ट जारी किया जाए। ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक अवश्य कर दिया करें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।